Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों, आज है 3 मार्च और आज के इस वीडियो में हम 3 मार्च से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। और देखिए, जो भी स्टूडेंट SSC एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस मोमेंट की टेस्ट सीरीज़ को रिलीजियसली फॉलो करना। जैसे कि एग्ज़ाम बैक टू बैक आने ही वाले हैं, टेक्स्ट बुक जिनकी टेस्ट सीरीज़ 1 करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट ने अभी तक अटेम्प्ट कर लिया है, इनके पास मैं आप लोगों को SSC CGL के लिए 282 मॉक टेस्ट, SSC CPO के लिए 125 मॉक टेस्ट, इसके अलावा SSC स्टेनोग्राफर के लिए 61 मॉक टेस्ट और इसके अलावा IBACO जो कि IB का एग्ज़ाम है इसके लिए आप लोगों को 76 मॉक मिल सकेंगे। और इसके अलावा RRB, NTPC और ग्रुप डी के लिए भी कुछ 330 मॉक आप लोगों को मिल सकेंगे। और अभी टेक्स्ट बुक का एनिवर्सरी ऑफर भी चल रहा है, जहां 299 में आप लोगों को टेक्स्ट बुक पास मिलेगा, जिसमें 200 प्लस एग्ज़ाम्स के लिए 12,000 से अधिक मॉक मिल सकेंगे। तो बस आपको STUDY10 coupon लगाना है और इससे आप लोगों को एक्स्ट्रा 30 रुपये discount मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। आर्कटिक क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए किस देश के द्वारा नया उपग्रह जिसका नाम है आर्कटिक एम ये लॉन्च किया गया है? तो आर्कटिक एम जो कि अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है रशिया के द्वारा, और इसे किस विमान के द्वारा छोड़ा गया है? तो इसका नाम है सोयूज़ टू। सोयूज़ टू करियर विमान के द्वारा इसे छोड़ा गया है। अच्छा, रसिया की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? रॉसकोस्मोस। तो इस स्पेस एजेंसी के द्वारा इसे कजाकिस्तान के बैकोनूर कॉस्मोड्रम से लॉन्च किया गया है। और ये, ये जो सैटेलाइट है जिसका नाम है आर्कटिक एम, ये क्या काम करेगी? तो आर्कटिक क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी रखने का ये काम करेगी और इसे ही लॉन्च किया गया है रशिया के द्वारा। तो आप मैप में देख सकते हैं, ये है रशिया की लोकेशन। मतलब कि जो रशिया है इसका कुछ हिस्सा एशिया महाद्वीप में आता है जिसे कहा जाता है साइबेरिया, जबकि रशिया की जो कैपिटल है मॉस्को, जो कि आप देख पा रहे हैं, ये स्थित है यूरोप महाद्वीप में। अच्छा, मॉस्को से आप लोगों को क्या याद आता है? अभी हाल ही में जो ग्लोबल ट्रैफिक इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, इसमें जो मॉस्को है ये रहा था टॉप पर, दूसरे स्थान पर रहा था भारत की तरफ से महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई। यहाँ की करेंसी क्या है? रूबल। यहाँ की संसद का नाम है ड्यूमा, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। और अभी हाल ही में यहाँ की संसद में एक विधेयक पारित किया गया था जिसके अनुसार यहाँ के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, ये 2036 तक यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर बने रह सकते हैं।
पिछले ही साल रसिया के द्वारा विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया गया था, जिसका नाम है एकेडमिक लोमोनोसोव। भारत और रशिया के बीच दो एक्सरसाइज होती है, एक है इंदिरा, दूसरी है एविया इंदिरा। अगला क्वेश्चन है, इंडियन वुमेन लीग 2020-21 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो इंडियन वुमेन लीग जो कि होगा इसका पांचवा एडिशन, इसे होस्ट करेगा ओडिशा। जो ए I F F है यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, इसके द्वारा ये घोषणा की गई है कि इंडियन वुमेन लीग 2020-21 की मेज़बानी ये ओडिशा को दी जा रही है। तो सबसे पहले यदि हम बात करें ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की, तो इसकी स्थापना हुई थी 23 जून 1937 में। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष हैं प्रफुल्ल पटेल। अब यदि हम बात करें ओडिशा की, तो इसकी राजधानी है भुवनेश्वर। आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला शहर ये भुवनेश्वर ही है। भुवनेश्वर में स्थित है कलिंगा स्टेडियम और प्रसिद्ध लिंगराज मंदिर। मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक, जिन्हें last year hero to animal award से नवाजा गया था। राज्यपाल हैं गणेशी लाल। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क की यदि बात की जाए तो सिमलीपाल और भीतरकनिका नेशनल पार्क, यहाँ से इंपॉर्टेंट है भीतरकनिका नेशनल पार्क जो कि सफ़ेद मगरमच्छों के लिए फेमस है। भारत का सबसे लंबा बांध ये है हीराकुंड बांध जो कि महानदी पर बनाया गया है, ये भी स्थित है ओडिशा में। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये ओडिशा के राउरकेला में बनने जा रहा है, जिसका नाम होगा बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम। इसमें बीस हज़ार लोगों की बैठक क्षमता होगी। भारत का पहला फायर पार्क जो कि स्थापित किया गया है भुवनेश्वर में। भारत का पहला कोविड वॉरियर मेमोरियल ये भी स्थापित किया जाएगा ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में ही। लास्ट ईयर जो अमृत रैंकिंग रिलीज़ की गई थी यानी कि Atal mission for rejuvenation urban transformation, इसमें भी टॉप पर रहा था ओडिशा। हाल ही में बी ए आर सी यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के द्वारा विकसित की गई डिजिटल कोबाल्ट थेरेपी मशीन, इस मशीन को भारत ने किस देश को दान में दिया है? तो कोबाल्ट थेरेपी मशीन जिसका उपयोग कैंसर उपचार के लिए किया जाता है, इस मशीन को अभी हाल ही में भारत के द्वारा दान में दिया गया है मेडागास्कर को, और इसी का उद्घाटन यहाँ के प्रेसिडेंट के द्वारा किया गया है, जो कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। अब यदि हम बात करें मेडागास्कर की, तो ये है मेडागास्कर, ये है अफ्रीका महाद्वीप। मेडागास्कर की कैपिटल है एंटनानारिवो, करेंसी है मालागासी एरियरी। आसपास की यदि आप लोकेशन देखेंगे तो यहाँ स्थित है मेडागास्कर चैनल। इसी लोकेशन से मैंने आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट जलधाराओं के नाम याद करवाए थे, जैसे कि यहाँ से बहती हुई आती है मोजाम्बिक जलधारा, यहाँ से बहती है अगुलहास जलधारा। अब इसकी डायरेक्शन है भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ, मतलब कि ये है गर्म जलधाराएं। इंस्टाग्राम पर 100 मिलियन फॉलोअर वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं?
तो 100 मिलियन फॉलोअर वाले दुनिया के ये जो पहले क्रिकेटर हैं ये बन गए हैं विराट कोहली। और इसी के साथ ये 100 मिलियन क्लब में शामिल हो चुके हैं, जिसमें कि पहले से और लोग शामिल हैं, जैसे कि ड्वेन जॉनसन, जिन्हें आप द रॉक के नाम से जानते हैं, इंस्टाग्राम पर सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले व्यक्ति ये यही हैं। और लियोनेल मेस्सी, इसके अलावा क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर हैं, इंस्टाग्राम पर 125 करोड़ फॉलोअर वाले दुनिया के पहले व्यक्ति ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो ही हैं। तो अब जो विराट कोहली है 100 करोड़ फॉलोअर वाले यानी कि 100 मिलियन फॉलोअर वाले ये दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं। ओवरऑल स्पोर्ट्स फील्ड में ये चौथे खिलाड़ी बन गए हैं। अच्छा, महेंद्र सिंह धोनी तो आईपीएल से यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग से 125 करोड़ की सॉरी 150 करोड़ की कमाई करने वाले ये पहले खिलाड़ी बने हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक का पद किसने संभाला है? तो पीआईबी के प्रधान महानिदेशक ये भी हाल ही में बन गए हैं जयदीप भटनागर। जयदीप भटनागर जो कि 1986 बैच के इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस के अधिकारी हैं। और जयदीप भटनागर इन्होंने किनका स्थान लिया है? तो इन्होंने रिप्लेस किया है के एस धतवालिया को। यदि हम बात करें प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की, इसकी स्थापना 1999 में की गई थी, सॉरी 1919 में की गई थी। हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। यदि हम बाकी दो ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में जो आर एस शर्मा है ये आयुष्मान भारत के कार्यकारी निदेशक बनाए गए हैं। यदि हम बात करें मल्लिकार्जुन खड़गे की तो ये भी हाल ही में राज्यसभा विपक्ष के नेता बनाए गए हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया ने किस राज्य की सीतागढ़ी हिल्स के जुलजुल पहाड़ी के पास एक टीले के नीचे दफन बौद्ध मठ की खोज की है? तो इसकी खोज अभी हाल ही में की गई है झारखंड में, झारखंड के सीतागढ़ी हिल्स के पास। और ये जो बौद्ध मठ की खोज की गई है, माना ये जा रहा है कि ये 900 साल पुराना है। अब इसका पता कैसे चलता है कि ये 900 साल पुराना है? तो देखिए दो चीज़ें होती हैं जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है। एक तो है यूरेनियम डेटिंग पद्धति, दूसरा होता है कार्बन डेटिंग पद्धति। यूरेनियम डेटिंग पद्धति के थ्रू चट्टान की आयु का पता लगाया जाता है, जबकि जो कार्बन डेटिंग पद्धति होती है इससे जीवाश्म की आयु का पता लगाया जाता है। और यही है कि इस बौद्ध मठ की खोज की गई है झारखंड में। तो यदि हम बात करें झारखंड की तो इसकी राजधानी है रांची। अच्छा, अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा छह राज्यों में, मतलब कि कुल छह शहरों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी गई थी। लाइट हाउस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट के तहत रियायती दरों पर मध्यम वर्गीय परिवारों को घर अवेलेबल कराए जाएंगे। और इस लाइट हाउस प्रोजेक्ट के लिए जिन छह शहरों का चुनाव किया गया था इसमें से एक है झारखंड की कैपिटल रांची।
यहाँ के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल है द्रौपदी मुर्मू, नेशनल पार्क है बेतला। हाल ही में यहाँ दाल भात योजना की शुरुआत की गई थी, जिसमें कि पाँच रुपये में गरीबों को भरपेट भोजन प्रोवाइड करा रही थी झारखंड गवर्नमेंट। यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है। हाल ही में किस इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ए एस क्यू अवार्ड दिया गया है? ए एस क्यू यानी कि एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड, तो ये भी हाल ही में दिया गया है हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, या इसे आप कह सकते हैं राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। तो एयरपोर्ट में सर्विस क्वालिटी को ध्यान में रखते हुए ये अवार्ड प्रदान किए गए हैं, जो कि दिया गया है हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। और देखिए ये जो एयरपोर्ट है यह देश का पहला आधुनिक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट भी है। यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में इसी एयरपोर्ट को, मतलब कि ये जो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ई बोर्डिंग की सुविधा प्रोवाइड कराने वाला भारत का पहला एयरपोर्ट भी बना था। यदि हम बाकी के तीन एयरपोर्ट को डिस्कस करें जो कि चर्चे में रहे हैं, तो दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में स्थित है, ये भारत का पहला single use plastic free airport है। कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो विश्व का 100% सौर ऊर्जा से संचालित पहला एयरपोर्ट है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट। जबकि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश का जो कुशीनगर एयरपोर्ट है इसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट डिक्लेयर किया गया है। अगला क्वेश्चन है, इसरो ने डीआरडीओ के द्वारा विकसित उपग्रह जिसका नाम है सिंधु नेत्रा, ये कहाँ से लॉन्च किया है? तो देखिए कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में इसरो के द्वारा पी एस एल वी यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसके द्वारा मतलब कि P S L V C fifty one के माध्यम से टोटल 19 सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं। इस 19 में से एक था ब्राज़ील का अमेजोनिया वन सैटेलाइट, जिसे कि लॉन्च किया गया था अमेज़न के जंगल में, मतलब कि जंगलों की कटाई की निगरानी रखने के लिए लॉन्च किया गया था अमेजोनिया वन सैटेलाइट। और बाकी 18 सैटेलाइट लॉन्च किए गए थे। इस 18 में से एक था डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया सिंधु नेत्रा सैटेलाइट। और ये क्या काम करेगा? तो देखिए सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि ये कहाँ से लॉन्च किया गया है, आंध्र प्रदेश से, सतीश धवन स्पेस सेंटर से। और ये जो सिंधु नेत्रा सैटेलाइट है ये हिंद महासागर वाले एरिया में सैन्य और मर्चेंट नेवी के जहाज़ों की गतिविधि की निगरानी रखेगा और इसे ही लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा, लेकिन डेवलप किया है डीआरडीओ ने। तो अब यदि हम बात करें डीआरडीओ की और इसरो की, डीआरडीओ यानी कि defence research development organisation, ISRO यानी कि Indian space research organisation. DRDO की स्थापना हुई थी 1958 में, इसरो की स्थापना हुई थी 1969 में।
डीआरडीओ का हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में, जबकि इसरो का हेडक्वार्टर स्थित है कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर में, जिसे सिलिकॉन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, इसरो के अध्यक्ष हैं के शिवान। सतीश रेड्डी को मिसाइल सिस्टम अवार्ड से नवाजा गया था, जबकि जो के शिवान हैं इन्हें कलाम पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। डीआरडीओ का मोटो क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम, जो कि संस्कृत में है, और इसरो का मोटो है मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, या इसे आप कह सकते हैं space technology in the service of mankind. हाल ही में किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने महासागरीय प्लास्टिक अपशिष्ट के साथ पहला व्यक्तिगत कंप्यूटर बनाया है? तो ये जो पहला व्यक्तिगत कंप्यूटर है जो कि बनाया गया है महासागरीय प्लास्टिक अपशिष्ट के साथ, इसे बनाया है एचपी ने। एचपी यानी कि हैवले पैकलॉर्ड, जो कि कंप्यूटर बनाने वाली एक कंपनी है। तो देखिए, इंसानों के द्वारा समुद्र में और उसके आसपास के एरिया में जो अपशिष्ट फेंका जाता है, इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में तो प्लास्टिक ही होता है, और ये जो प्लास्टिक होता है ये समुद्र के तलछट में बैठ जाता है, और जब समुद्र का बहाव होता है तो उस बहाव के कारण ये किनारे पर आ जाता है। तो इसी प्लास्टिक बोतलों से, मतलब कि इस प्लास्टिक अपशिष्ट के साथ जो एचपी कंपनी है, इसके द्वारा पवेलियन थर्टीन, पवेलियन फोर्टीन और पवेलियन फिफ्टीन लैपटॉप का निर्माण किया गया है। और ये जो कंपनी है एचपी कंपनी, इसने ये भी अनुमान लगाया है कि इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में प्लास्टिक का उपयोग करने से महासागर और लैंडफिल से लगभग बयानवे हज़ार प्लास्टिक की बोतलें इस्तेमाल होंगी। तो आप ये समझ सकते हैं कि इससे समुद्री कचरा ये तो साफ़ होगा ही, मतलब कि जो प्लास्टिक कचरा है ये तो साफ़ होगा ही, इससे नया इनोवेशन भी हो सकेगा। जैसा कि आपने देखा कि इससे लैपटॉप बना लिया है एचपी कंपनी ने। यदि हम बात करें इस कंपनी की तो इसकी स्थापना 1939 में की गई थी। हेडक्वार्टर स्थित है कैलिफोर्निया यूएसए में। हाल ही में किसने यूक्रेन में चल रहे आउटस्टैंडिंग यूक्रेनियन रेसलर्स और कोचेस मेमोरियल टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये गोल्ड मेडल जीता है विनेश फोगाट ने। विनेश फोगाट जो कि बिलोंग करती हैं हरियाणा से। यूक्रेन कुश्ती स्पर्धा में इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है बेलारूस की वेनेसा कलाजिंस्काया को हरा करके, और इन्होंने यह प्रतियोगिता 53 किलोग्राम की कैटेगरी में जीती है। और इस कैटेगरी में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली ये एकमात्र भारतीय महिला पहलवान बनी है। अब इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया था? यूक्रेन की कैपिटल कीव में। तो ये है इसकी कैपिटल, करेंसी है रिबनिया। और आसपास की यदि आप लोकेशन देखेंगे तो ये जो आप देख रहे हैं ये है ब्लैक सी यानी कि काला सागर, और काला सागर के ऊपर में ये जो आप देख रहे हैं ये है अजोव सागर। तो ये है अजोव सागर, ये है काला सागर और ये है भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरियन सी।
कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था कर्नाटक। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, ई परिवहन फैसिलिटी शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.